Hello guys, my name is Amit और आपके सामने है लेक्चर टू जो कि मैंने टॉप 500 MCQs की सीरीज़ स्टार्ट करी थी। ये Prelims जो अभी आपका 10 अक्टूबर को होने वाला है Civil Service एग्जाम का, उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और इक्वली इंपॉर्टेंट है आपके जो APFC का एग्जाम होगा उसके लिए, क्योंकि देखिए जब नोटिफिकेशन APFC का आएगा उसके बाद ज़्यादा टाइम आपको नहीं मिलेगा, लेकिन आपको पढ़ना बहुत कुछ है। तो जैसे आप Civil Service की तैयारी पूरे साल करते हो वैसे ही आपको APFC की तैयारी भी करनी है, क्योंकि सिलेबस उसका भी काफ़ी ज़्यादा है और इतना टाइम आपको मिलेगा नहीं। एनफोर्समेंट ऑफिसर की एग्जाम जो है वो तो पोस्टपोन होती गई थी, इसलिए उसमें काफ़ी टाइम मिल गया था, लेकिन APFC वाले एग्जाम के अंदर आपको ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा। तो ये क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट होंगे और ध्यान से आपको सुनना है। चैनल को आपको सब्सक्राइब करना है ताकि आपको जो है नोटिफिकेशन मिल जाए, बेल आइकन दबा देना ताकि जो भी वीडियो जो ही आता है वो आपको मिल जाए। इन सोर्सेज से जो है Current Affairs लिए हैं मैंने और ये सारे ही मोस्ट इम्पोर्टेंट जो सोर्सेज होते हैं, खासकर UPSC लेवल की जितनी भी एग्जाम्स हैं उनके अंदर जो Current Affairs पूछे जाते हैं वो सीधे इस तरह के आते हैं। पहला क्वेश्चन है इस लेक्चर का, और जो क्योंकि ये सीरीज चल रही है तो दस पहले में आए थे, अब ग्यारहवां लेक्चर है, क्वेश्चन है नेत्रावती वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये कहाँ पर लोकेटेड है? नेत्रावली, केरला, कर्नाटका, तमिलनाडु या फिर कुछ और। तो Current Affairs में इसका एक इशू आया था, ब्लैक पैंथर जो था पहली बार इसमें स्पॉट किया गया था और ये एक अच्छी बात थी बहुत सालों के बाद में, और फर्स्ट टाइम जो है इसमें किया गया था और ये गोवा में है। नेत्रावली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है साउथ ईस्टर्न गोवा में है और वेस्टर्न घाट के अंदर जो कुछ कॉरिडोर्स हैं, कॉरिडोर्स मतलब कि एक से दूसरे एरिया के बीच में जो है मूवमेंट होता है जानवरों का, और वो बहुत सेंसिटिव एरिया होता है, तो उसमें से एक है। और इसके आसपास देखें या चारों तरफ इसको जिसने घेर रखा है वो एक तो कोटिगांव वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ईस्ट साइड में, और भगवान महावीर सेंचुरी और मोल्लेम नेशनल पार्क जो है वो नॉर्दर्न साइड में है। तो इस तरह से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एरिया है। देखो पूरा ही इंडिया का अगर आप मैप देखो तो जो वेस्टर्न घाट का जो एरिया है जो गुजरात के एंड से स्टार्ट हो जाता है और नीचे केरला तक जाता है, कन्याकुमारी तक, ये सारा जो रेंज है ना इंडिया के पेनिनसुलर वेस्टर्न पार्ट में, तो ये सह्याद्री भी इसको बोलते हैं। और इस पे जो है कोंकण तट, जो गोवा वाला है कोंकण तट बोला जाता है, ठीक है, मालाबार तट ये नीचे वाला बोला जाता है। ये एरिया सबसे ज़्यादा ऐसा है जिस पर क्वेश्चन आते हैं। वेस्टर्न घाट इधर हैं और इधर ईस्टर्न घाट हैं। ईस्टर्न घाट में बीच में गैप है, वेस्टर्न घाट में गैप नहीं है। वेस्टर्न घाट की हाइट भी ज़्यादा है और ईस्टर्न घाट की जो हाइट है वो थोड़ी कम है। घाट इसलिए बोलते हैं क्योंकि दोनों तरफ समुद्र है, इधर भी समुद्र है, अरब सागर है, और इधर बे ऑफ बंगाल है, तो इसलिए इनको घाट बोल देते हैं। ये वेस्टर्न घाट है और ये ईस्टर्न घाट है।
अलग अलग इसमें जो है चोटियाँ हैं, ये सब हैं। जैसे अनाईमुदी है केरला के अंदर है, बहुत क्वेश्चन इनसे आते हैं। तो गोवा भी यहीं लोकेटेड है और वेस्टर्न घाट के एरिया में ही है। इसमें नेत्रावली या नेत्रु नेतुरली जो रिवर है, एक छोटी रिवर है, किसकी ट्रिब्यूटरी है ये? रिवर जुआरी की, बड़ी इंपॉर्टेंट रिवर है गोवा के अंदर और ये यहीं से ओरिजिनेट होती है नेत्रावली। और उस पर एक दो, इस पर दो इंपॉर्टेंट वाटरफॉल्स भी हैं, सवारी और मैनापी। तो ये आपसे पूछ लेंगे, इसके अंदर giant squirrel, mouse deer, Nilgiri wood pigeon, Ceylon frog mouth, ये सब मिलते हैं, बड़े इंपॉर्टेंट है और रेयर ये एनिमल्स होते हैं। इसमें दूसरे जो इस स्टेट में प्रोटेक्टेड एरियाज हैं वो ये वाले हैं सारे। देखो इसमें एक मोल्लेम नेशनल पार्क है, बाकी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, सलीम अली बर्ड सेंचुरी भी है जो बहुत फेमस है यहाँ की। तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछे गए हैं और पूछे जाएंगे आपके Civil Service के Prelims के अंदर भी, क्योंकि फॉरेस्ट सर्विस का जो एग्जाम होता है वो इसके साथ ही होता है, एक ही Prelims होता है दोनों का। तो उसमें क्वेश्चंस बहुत सारे आते हैं और सिंपल आते हैं, आराम से आप स्कोर कर सकते हो, दो नंबर आपके बहुत आसानी से पक्के हो जाते हैं। जहाँ पर आपको पॉलिटी या दूसरे Current Affairs में, इकोनॉमी में बहुत कुछ पढ़ना पड़ता है, लेकिन यहाँ पर एकदम ईजी होते हैं। ये सिलेबस भी छोटा होता है और ज़्यादा आपके मार्क्स आते हैं। आपका जो APFC का एग्जाम है उसके अंदर भी क्वेश्चंस Geography से भी और एनवायरनमेंट से तो पूछे ही जाते हैं, क्योंकि ये इंडिया के लिए बड़े इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं। तो इसमें ब्लैक पैंथर आप पिक्चर में देख रहे हो, ये स्पॉट किया गया था। नेक्स्ट है Sundarbans delta is the only mangrove forest in the world inhabited by tigers. जहां पर टाइगर मिलते हैं, क्या अकेला मैंग्रोव फॉरेस्ट है दुनिया में ये सुंदरबन वाला? यस। और इंडिया के टोटल मैंग्रोव फॉरेस्ट एरिया का सिक्सटी परसेंट जो है वो सुंदरबंस में है। और इसको क्या यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट 87 में घोषित किया गया था। इसके अलावा रामसर कन्वेंशन का वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस क्या इसको घोषित किया हुआ है। तो देखो रामसर वाला क्वेश्चन आपको ईओ वाले एग्जाम में भी आया था, जबकि आपके सिलेबस में जो है एनवायरनमेंट कहीं पर दिया नहीं हुआ था। कहने का मतलब ये है कि जीके का पार्ट भी है ये, क्योंकि रामसर कन्वेंशन इतना इंपॉर्टेंट कन्वेंशन है और अभी पिछले पाँच छः सालों में इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है कि इस पर बहुत ज़्यादा क्वेश्चन जो है हर एग्जाम में पूछे जा रहे हैं और खासकर UPSC तो लगातार पूछ रहा है। शायद 2014 या 15 की Prelims में तो उसने दो तीन क्वेश्चन रामसर के ऊपर पूछ लिए थे। तो इतना इंपॉर्टेंट ये है। रामसर ईरान में एक शहर है और वहाँ पर ये कन्वेंशन साइन हुआ था 1971 में, और उसके बाद से ये रामसर साइट्स के नाम से जो है हर कंट्री के अंदर साइट्स को नाम दिया जाता है, जो कि वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस के होते हैं। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑल, सारी चीज़ें सही हैं इसमें। सुंदरबन एक यूनिक एरिया है जो कि इंडिया का वेस्ट बंगाल और बांग्लादेश के अंदर फैला हुआ है और यहाँ पर मैंग्रोव फॉरेस्ट हैं।
ठीक है, जो ये बहुत ही एक यूनिक स्पीशीज़ है जो बहुत फ़ायदा करती है, तट को तट को कटाव से बचाती है और इसके बहुत सारे मतलब एडवांटेजेस होते हैं। और वहाँ पर सुंदरी वृक्ष होता है और टाइगर्स इसको इनहेबिट करते हैं, बंगाल टाइगर्स। और ये यूनिक जगह है जहाँ पर टाइगर्स रहते हैं और किसी मैंग्रोव फॉरेस्ट में टाइगर्स नहीं रहते हैं। तो इसका Current Affairs में इशू ये आया था कि 88 से बढ़कर 96 हो गई ये पॉपुलेशन सुंदरबंस में टाइगर्स की। ठीक है, एक साल के अंदर ये आठ बढ़ गए हैं, तो ये बड़ी अच्छी बात थी और हाईएस्ट एनुअल जंप था ये। सुंदरबन जो है कंटिन्यूस मैंग्रोव फॉरेस्ट सिस्टम है, इंडिया और बांग्लादेश में ये लोकेटेड है और गंगा, ब्रह्मपुत्र और मेघना रिवर जो बांग्लादेश में बहती है उसका सारा जो कैचमेंट का एरिया है उसमें मैंग्रोव फॉरेस्ट मिलते हैं। कंट्री का जो इंडिया का टोटल मैंग्रोव फॉरेस्ट है उसका सिक्सटी परसेंट सुंदरबंस में ही है। और भी एरियाज में तटों पर जो है तमिलनाडु में और इधर गुजरात में मैंग्रोव फॉरेस्ट मिलते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा यहीं पर हैं बंगाल में। तो वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस का एरिया इसको घोषित किया हुआ है, मतलब जहाँ पर जैसे मान लीजिए कोई नदी है, कोई वेट एरियाज़ हैं, दलदल हैं, और जहाँ पर बहुत डाइवर्सिटी होती है, बहुत सारा इंपॉर्टेंस है उसका इकोलॉजिकल, उसको वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस घोषित करते हैं और रामसर साइट्स घोषित करते हैं। तो ये रामसर कन्वेंशन है, उसके हिसाब से इसको 2019 में घोषित किया था और वर्ल्ड हेरिटेज साइट 87 में ही हो गया था। इसमें मेनली तो रॉयल बंगाल टाइगर मिलता है और northern river terrapin, Irrawaddy dolphin और फिशिंग कैट, ये सब मिलते हैं। ये सारे ही एंडेंजर्ड एनिमल्स हैं। एंडेंजर्ड, क्रिटिकली एंडेंजर्ड और वल्नरेबल, इनकी सबकी लिस्ट जो है आईयूसीएन जारी करता है। तो ये तो वो वाली है। और एक इंडिया का वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है और उसके अंदर प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर कैटेगरीज बनी हुई हैं। अगर वन में आ गया तो हाईएस्ट लेवल ऑफ प्रोटेक्शन मिलता है उसको, जैसे कि बंगाल टाइगर को मिला हुआ है, हाईएस्ट कैटेगरी वन में है वो, ठीक है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के कैटेगरी वन में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है Asian infrastructure and investment bank AIIB के ऊपर। क्या इसका हेडक्वार्टर हांगकांग में है और क्या इसका ऑपरेशन जनवरी 16 में स्टार्ट हो गया था? तो देखो जनवरी 16 में स्टार्ट हो गया था, एक आर्टिकल्स ऑफ एग्रीमेंट इसमें साइन हुए थे दिसंबर 2015 में, और हांगकांग में नहीं, इसका जो हेडक्वार्टर है वो बीजिंग में है। और क्या जी ट्वेंटी जो ग्रुप है जिसके अंदर 20 बड़ी कंट्रीज हैं दुनिया की, उनमें से 14 देश इसके मेंबर्स हैं। देखो 14 देश तो इसके मेंबर्स हैं, लेकिन आगे लिखा हुआ है France, Germany, Italy and USA, तो यूएसए जो है वो इसका पार्ट नहीं है। ये आपको पता होना चाहिए ऑब्वियसली कि चाइना और यूएसए की बहुत बड़ी राइवलरी है और उसी के तहत ही चाइना ने ये स्टार्ट भी किया है। तो जैसे एक एशियन डेवलपमेंट बैंक है, उसमें तो जिसका हेडक्वार्टर मनीला में है उसमें यूएसए है, लेकिन इसमें यूएसए नहीं है, इसलिए गलत हो गया। और ये भी गलत हो गया क्योंकि इसका हेडक्वार्टर जो है वो बीजिंग में है। तो आंसर इसका होगा डी, नन।
बहुत ज़्यादा क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं AIIB के ऊपर, इनके मैंडेट के ऊपर, किन इश्यूज़ के ऊपर ये जो है बात करते हैं, किसके लिए इनका फॉर्मेशन हुआ है, ऐसे क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं। और इंडिया का जो एंगेजमेंट बढ़ रहा है इंटरनेशनली, और ऐसी बॉडीज़ के ऊपर क्वेश्चन बहुत आते हैं जहाँ पर इंडिया खुद एक मेंबर है। तो इंडिया ने इसका रीजनल मेंबर के रूप में ज्वाइन किया था इसको 16 में। हेडक्वार्टर इसका बीजिंग में है और जनवरी 16 में इसके ऑपरेशन स्टार्ट हो गए थे। ठीक है, मल्टीलैटरल डेवलपमेंट बैंक है ये, जैसा कि इंफ्रास्ट्रक्चर और इन्वेस्टमेंट के एरिया में ये फंडिंग देता है। अभी कोविड के लिए जो है इसने 500 डॉलर्स का, 500 मिलियन डॉलर्स का जो है अप्रूव किया था। ठीक है, हेल्प दी थी इसने, तो ये न्यूज़ में आया था और इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जी ट्वेंटी के चौदह देश इसके मेंबर्स हैं, फ्रांस, जर्मनी, इटली और यूके जैसे बड़े देश भी इसके मेंबर्स हैं। ठीक है, 102 अप्रूव्ड मेंबर्स हो चुके हैं इसके। इसमें यूरोपियन यूनियन भी है, सॉरी जो जी ट्वेंटी की बात कर रहे हैं हम यहाँ पर, जी ट्वेंटी में उन्नीस तो देश हैं जो इंडिविजुअल कंट्रीज़ हैं, जिसमें इंडिया भी एक है। इसकी मीटिंग्स हर साल होती हैं। और इसके अलावा यूरोपियन यूनियन भी एज एन एंटिटी है जी ट्वेंटी में, I am F भी है और वर्ल्ड बैंक भी है। तो ये आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, इंपॉर्टेंट इशू हो गया ये कि जी ट्वेंटी के अंदर मेंबर्स में कौन कौन काउंट होंगे। तो कंट्रीज़ हैं, यूरोपियन यूनियन भी है, वर्ल्ड बैंक भी है और I am F भी है। ठीक है, इसमें दो ट्रैक्स हैं जिसके ऊपर क्वेश्चन पहले पूछा गया था एक बार, फाइनेंस ट्रैक और शेरपा ट्रैक। फाइनेंस ट्रैक में सारी जो मीटिंग्स फाइनेंशियल इश्यूज के ऊपर होती हैं, रेगुलेशन, फिस्कल इश्यूज इनके ऊपर। शेरपा ट्रैक में जो है पॉलिटिकल एंगेजमेंट, जियो पॉलिटिक्स है ना, करप्शन, डेवलपमेंट और एनर्जी, इन इश्यूज पे बात होती है। ये जी ट्वेंटी मेंबर्स हैं सारे। नेक्स्ट है, ये इसका स्ट्रक्चर और फंक्शनिंग है। इंडिया, इसमें अलग अलग ग्रुप्स बने हुए हैं। इंडिया इसमें ग्रुप टू में है, जिसमें साथ में कौन कौन है इंडिया के, रशिया है, साउथ अफ्रीका और टर्की है। और इश्यूज ये वाले हैं जो एड्रेस करता है जी ट्वेंटी, तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है इंटीग्रेटेड डिजीज सर्वाइलेंस प्रोजेक्ट, इसको अभी एक्टिवेट किया गया था दोबारा से। तो क्या इसको लॉन्च मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ ने किया था डब्ल्यू एच ओ के असिस्टेंस से? तो देखो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ ने तो किया था, लेकिन वर्ल्ड बैंक का असिस्टेंस था, डब्ल्यू एच ओ का नहीं था, इसलिए गलत है। इसको कोविड के टाइम पर दोबारा रीएक्टिवेट किया गया था। नेक्स्ट है, क्या इसमें सेंट्रल सर्वाइलेंस यूनिट दिल्ली में है, स्टेट सर्वाइलेंस यूनिट्स हैं स्टेट्स के अंदर और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी है, क्या इस तरह का सिस्टम है इसमें? तो देखो ये बात करेक्ट है, इसके अंदर हायरार्की बनी हुई है और हर लेवल के ऊपर इसमें यूनिट्स हैं, तो सेंट्रल लेवल पे है, स्टेट लेवल पे है और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे है, इसलिए ये बड़ा इंपॉर्टेंट एक प्रोजेक्ट है ये। तो इसको 2004 में वर्ल्ड बैंक की हेल्प से जो है मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ ने स्टार्ट किया था, इंटीग्रेटेड डिजीज सर्वाइलेंस प्रोग्राम, क्योंकि कोविड के टाइम पर ये ऐसी यूनिक सिचुएशन बनी है जो बहुत ही खतरनाक हो गई और पूरी दुनिया में ये बीमारी फैल गई। इंडिया में इसने लाखों लोगों की जान ले ली है। तो इस पर क्वेश्चन पूछ सकता है UPSC, ऐसी बॉडीज पर क्वेश्चन पूछता है।
ठीक है, और जिसमें पूरा सेटअप हो डिस्ट्रिक्ट लेवल तक का, तो वो तो बहुत इंपॉर्टेंट हो ही जाता है। जैसे कि आपके बायोडाइवर्सिटी वाले जो इशू के अंदर ऐसे बोर्ड बने हुए होते हैं, तो वो उस पर क्वेश्चन पूछता है UPSC बहुत बार, मुझे इंटरव्यू में भी उसका पूछा गया था, इसलिए ऐसी बॉडीज़ के ऊपर बड़ा आपको ध्यान देना है। ये इसके कंपोनेंट्स नीचे दिए हुए, ऑब्जेक्टिव भी दे रखा है, पीडीएफ में पढ़ लेना, सारा इंपॉर्टेंट है। पीडीएफ में सारा मैटर मैं डिक्टेट नहीं कर पाता हूँ और सब कुछ डिटेल में समझाया भी नहीं जा सकता है एक लेक्चर में। पिछला लेक्चर ही मेरा एक घंटे का हो गया था, दस ही क्वेश्चन उसमें डिस्कस हुए थे, इसलिए पीडीएफ में आप इसको पढ़ लेना। और पीडीएफ के लिए मैंने आपको बता दिया था, ज्वाइन आप कर सकते हो चैनल को, और पीडीएफ उन मेंबर्स के लिए एक्सेसिबल होगी। और पीडीएफ में सारे इंपॉर्टेंट इश्यूज मैं कवर करूंगा जो रिलेटेड भी होते हैं, जिन पे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। मेन इशू तो हम डिस्कस कर ही रहे हैं, एक क्वेश्चन के अंदर पाँच छह इश्यूज डिस्कस हम करते हैं और उसके अलावा भी रिलेटेड इश्यूज पीडीएफ में होते हैं। शेकटकर कमेटी जो है वो किससे रिलेटेड है? शेकटकर कमेटी की बड़ी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट आई थी, और क्या वो हायर एजुकेशन के लिए थी, बैंकिंग रिफॉर्म्स के लिए थी, या फिर आर्म्ड फोर्सेस के एक्सपेंडिचर से रिलेटेड थी, या फिर एनपीए क्राइसिस से थी? तो शेकटकर कमेटी का आंसर है सी। जो कॉम्बैट कैपेबिलिटी बढ़ाना, एडवांस फॉर्म में मिलिट्री का सेटअप करना और डिफेंस एक्सपेंडिचर को रीबैलेंस करना, ये सारा शेकटकर कमेटी के जिम्मे सौंपा गया था और इसकी रिपोर्ट इन्होंने दी थी दिसंबर 2016 में। मनोहर पर्रिकर जब डिफेंस मिनिस्टर थे तब इसको सेटअप किया गया था पंद्रह में, और लेफ्टिनेंट जनरल डीबी शेकटकर जो रिटायर्ड हैं उन्होंने इसको चेयर किया था। और इसमें ये बताया इन्होंने कि कैसे मॉडर्न किया जा सकता है फोर्सेस को और लीन और कोहेसिव किया जा सकता है, क्योंकि नंबर बड़ा होने से ही एफिशिएंट नहीं होती है किसी देश की सारी फोर्सेस, उसको एडवांस होना बहुत ज़रूरी है आज के टाइम में। तो मशीनरी पे, वेपन्स पे, इन पे खर्चा करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है एक्सेस में। और चाहे आपके जो पर्सनल्स हैं उनको कम किया जा सकता है, लेकिन उन पे खर्चा करना ज़रूरी है जो वेपन्स हैं और सारी मशीनरी है उसके ऊपर। तो शेकटकर कमेटी की रिपोर्ट आई थी और ये गाइडिंग प्रिंसिपल हो गया है गवर्नमेंट के लिए कि रिफॉर्म्स किस वे में होने चाहिए, इसलिए ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कमिटीज़ के ऊपर बहुत क्वेश्चन UPSC पूछता है। इसकी रिकमेंडेशन के तहत ही जो है मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विसेज के एक जो होती है एमईएस, उसके अंदर बहुत सारे पोस्ट को अबॉलिश किया गया। तो ये बड़ा कंट्रोवर्शियल इशू हो गया था और बहुत विरोध इसका हुआ था। तो ये शेकटकर कमेटी की रिकमेंडेशन में ही था, ये चीज़ थी। और ये एमईएस जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट एजेंसी होती है आर्म फोर्सेस के अंदर। इसमें यह कहा कि भाई ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन होना चाहिए रिसोर्सेज का, बहुत खर्चा जो है वो सैलरी पेमेंट में जा रहा है, सैलरीज अलाउंसेस जो दे दिए जाते हैं उन्हीं में चला जाता है और एक्चुअल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए बहुत कम खर्चा बच पाता है, इसलिए करना बहुत ज़रूरी है। तो ये सोचकर जो है ये स्टेप उठाया गया था और इससे जो है पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए तक ये बचाए जा सकते हैं, जो कि बाकी चीज़ों में जो इंपॉर्टेंट ज़्यादा हो गई हैं उस पर खर्चा किया जा सकता है। एक सिपरी इंस्टीट्यूट है जिसकी रिपोर्ट आती है, Stockholm International Peace Research Institute, बड़ी ही इंपॉर्टेंट बॉडी है ये, और इसने बताया था कि इंडिया जो है टॉप थ्री मिलिट्री स्पेंडर्स में से है दुनिया में। पहला यूएस है, दूसरा चाइना है और तीसरा इंडिया है। 2019 में ये रिपोर्ट थी कि इंडिया तीसरे नंबर पर मिलिट्री पर खर्चा करने वाला देश है। तो ये सारे ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं और इसके रिकमेंडेशन जो है वो इसमें दी हुई हैं। एक तो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जिसको इंप्लीमेंट भी कर दिया गया है, उसके रिकमेंडेशन दी थी इन्होंने। और एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू है कि जीडीपी का ढाई से तीन परसेंट होना चाहिए खर्चा, जो कि डिफेंस बजट में जाएगा जितना खर्चा, तो ये जीडीपी का 2.5 से 3 परसेंट होना चाहिए। कुछ चीज़ें हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि एजुकेशन का जो बजट है, है ना, हेल्थ के ऊपर जो बजट है वो जीडीपी का कितना परसेंटेज होना चाहिए, जो अभी इंडिया में लगभग डेढ़ एक परसेंट है और उसको बढ़ाने की बात है। ऐसे ये हेल्थ के ऊपर है, एजुकेशन के ऊपर है और ये डिफेंस के ऊपर है। तो ये चीज़ें ऐसी हैं जिसके ऊपर ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कितना रिकमेंडेड है और कितना हो रहा है अभी। एक क्वेश्चन आ सकता है जीओसीओ मॉडल के ऊपर, government owned contractor operated model. तो इसके क्या फीचर्स हैं जो मैंने यहाँ पर दे रखे हैं और UPSC इन पे बहुत फोकस करता है। एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ रहा है स्टायरीन के ऊपर। Styrene found in vehicle exhaust, क्या व्हीकल एग्जॉस्ट में मिलता है स्टायरीन? सिगरेट स्मोक में क्या मिलता है? नेचुरल फूड्स में भी क्या ये मिलता है? दूसरा, क्या ये फ्लैमेबल लिक्विड है जो आग आ, आ, पकड़ सकता है, और क्या इनकी मैन्युफैक्चरिंग में ये यूज़ होता है? तीसरा, क्या ये इनऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसका फॉर्मूला सी एट एच एट है? देखो फॉर्मूला बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन ये एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है, इनऑर्गेनिक नहीं है, ये ऑर्गेनिक है, तो ये तो गलत हो गया। ये दोनों सही हैं, आंसर इसका होगा ए, वन एंड टू। देखो अभी जो विजग गैस लीक बहुत बड़ा इशू हुआ था कुछ टाइम पहले, कुछ महीनों पहले, तो उसमें इसकी बात उठी थी। साउथ कोरियन कंपनी है एलजी, और उसके प्लांट के अंदर ये लीक हुआ था। और इसमें इशू क्या है, स्टायरीन जो होता है उसका ये फॉर्मूला होता है सी एट एच एट, ये बेंजीन का ही डेरिवेटिव होता है, benzene C H C six H six होता है। आपको याद है ना, इस तरह से एक स्ट्रक्चर आपने देखी होगी, ठीक है, ये बेंजीन होती है। और सी एट एच एट जो है वो ऑर्गेनिक कंपाउंड है, स्टायरीन जिसको बोलते हैं। और जो एक टेम्परेचर का रेंज होता है ना, जिसके ऊपर, जिसके नीचे तो वो जमा हुआ रहता है और जिसके ऊपर वो लिक्विड या गैशियस फॉर्म में आ जाता है, तो 20 डिग्री से कम पे इसको रखना पड़ता है, तभी ये लिक्विड के फॉर्म में रह पाता है। अगर 20 डिग्री से ऊपर बढ़ने लग गया टेम्परेचर तो ये गैस बन जाएगा और लीक हो जाता है। तो ऐसा कुछ हुआ था वहाँ पर, और टेम्परेचर बढ़ने के कारण वो लीक हो गया था और वो फ्लामेबल है, तो बड़ा उसमें हादसा हुआ। तो इसके एक्सपोजर के जो खतरे हैं वो भी बता रखे हैं। शॉर्ट टर्म एक्सपोजर अगर होता है तो रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, आई इरिटेशन सब हो सकता है, लॉन्ग टर्म में कैंसर तक हो सकते हैं।
तो ये है, तो ये बहुत ईजिली इवेपोरेट हो जाता है, बहुत जल्दी ये गैसियस फॉर्म में आ जाता है, क्योंकि 20 डिग्री से ऊपर टेम्परेचर बढ़ा, जो कि नॉर्मल टेम्परेचर होता है, उस पर भी ये गैसियस फॉर्म में आ जाता है, इसलिए इसको 20 से कम पे रखना पड़ता है ताकि लिक्विड रहे। और polystyrene, plastic, fibre gas, rubber, latex, इन सभी के फॉर्मेशन में, मैन्युफैक्चरिंग में ये काम आता है स्टायरीन। स्टायरीन रबर से आपको सीधा याद आता होगा, स्टायरीन जो है बहुत बार यूज़ होता है, नाम भी सुना होगा आपने रबर के फॉर्मेशन में। और इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट मैंने इस पीडीएफ के पेज पे डाला है कि कौन-कौन से लॉज हैं जो कि केमिकल डिजास्टर्स के अगेंस्ट काम कर रहे हैं इंडिया में। भोपाल गैस ट्रेजेडी जो सबसे बड़ा इंडिया के इतिहास में एक हादसा हुआ था, उन्नीस सौ चौरासी में हुआ था। उससे पहले आईपीसी ही थी अकेली, उसके बाद ये आ गए हैं Bhopal gas leak act 1985, environment protection act 86 जो सबसे इंपॉर्टेंट है इन सभी में आज के दिन, पब्लिक लाइबिलिटी इंश्योरेंस एक्ट है, national environment appellate authority act है, और एनजीटी जो अभी आ गया है जो कि नेचुरल जस्टिस के फिनोमेना पे काम करता है, मतलब उसमें कोई प्रोसीजर जो फॉलो वो करता है नेचुरल जस्टिस का करता है, इसलिए इसमें अधिकतर मुद्दे आ जाते हैं, कवर हो जाते हैं एनजीटी में, जिस पे क्वेश्चन आपको अभी ईओ वाले एग्जाम में पूछा गया है। ठीक है, ये देखो ये सारे, इसमें एक कंट्रोवर्सी ये उठी थी कि जो एलजी पे केस चलना चाहिए था उसमें दो लायबिलिटी के प्रिंसिपल होते हैं, एक तो होता है स्ट्रिक्ट लायबिलिटी, एक होता है एब्सोल्यूट लायबिलिटी। स्ट्रिक्ट लायबिलिटी में ये होता है कि कॉम्पनसेशन पे करना जरूरी नहीं होता है, मैंडेटरी नहीं होता है कंपनी को, क्योंकि अगर ऐसी स्थिति हो कि कोई एक्सीडेंट के कारण कोई हादसा हो गया है या फिर act of God, force majeure जैसे एक वर्ड होता है लैटिन, एक्ट ऑफ गॉड मान लीजिए जैसे कोई भूकंप आ गया, बहुत बड़ा हादसा हो गया, कोई इस तरह की चीज़ है जो इंसान के बस में नहीं होती है, जैसे कि सुनामी आती है, वो एक्ट ऑफ गॉड मान सकते हैं उसको। इंश्योरेंस कंपनी वाले बहुत डालते हैं इस तरह की चीज़ें। आपने वो मूवी देखी होगी ना, वो परेश रावल और अक्षय कुमार वाली, इसमें एक्ट ऑफ गॉड के कारण वो इशू होता है। तो अगर एक्ट ऑफ गॉड या एक्सीडेंट के कारण अगर कोई हैजर्डस सब्सटेंस जो है एस्केप करता है अपने प्रीमाइसेस से, जैसे कि वो गैस लीक हो जाती है, तो उसमें उसको कॉम्पनसेशन पे नहीं करना पड़ता है, वो स्ट्रिक्ट लायबिलिटी प्रिंसिपल है। लेकिन एब्सोल्यूट लायबिलिटी में चाहे कुछ भी हो जाए, अगर हादसा हुआ तो कॉम्पनसेशन पे करना पड़ेगा कंपनी को। तो इस केस में जो है एलजी के ऊपर स्ट्रिक्ट लायबिलिटी वाला लागू किया गया था और वकीलों ने कहा कि एब्सोल्यूट वाला लागू करो ताकि देना ही पड़े। अब इन्होंने तो क्या है घुमा फिरा कर उसका लूप होल का फायदा उठाकर इसको ये बता दिया कि भाई ये एक्सीडेंट हुआ है इसलिए लायबिलिटी हम नहीं देंगे, एलजी वालों ने ये बोला, लेकिन एब्सोल्यूट लगना चाहिए था, ये वहाँ पर डिमांड थी। तो ये क्वेश्चन आया था और एनजीटी एक्ट जो है उसके अंदर भी एब्सोल्यूट लायबिलिटी प्रिंसिपल इनकॉर्पोरेट किया गया है। तो इन सभी चीज़ों पे UPSC क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे। नेक्स्ट है लिपुलेख पास जो है वो किन किन के बीच में है? India China Nepal, India Bhutan Nepal, India Bhutan China, China Bhutan Nepal. बड़ा इंपॉर्टेंट और अच्छा क्वेश्चन है और ये मैंने इसलिए फॉर्म किया है क्योंकि इसमें बहुत कंफ्यूजन होता है, लोग जो है ना सुपरफिशियल रीडिंग करते हैं या ध्यान से नहीं पढ़ते हैं। तो इंडिया आपको पता ही है, ठीक है, थोड़ा सा अगर हम बनाएं मैप इंडिया का, ठीक है, इतना अच्छा तो नहीं बन पाएगा। ये नेपाल है, उत्तराखंड है और ये सारा तिब्बत रीजन है, मतलब ओवरऑल चाइना, ये कंट्री का बॉर्डर्स हैं। तो लिपुलेख जो है वो यहाँ पर है, तो ये नेपाल, ये इंडिया हो गया, उत्तराखंड स्टेट है, ये नेपाल हो गया, चाइना, यहाँ ए इसका करेक्ट आंसर होगा। ये देखो, डिफेंस मिनिस्टर ऑफ इंडिया ने इनॉग्रेट किया था 80 किलोमीटर का रोड उत्तराखंड में, जो कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल को कनेक्ट करता है। और ये किस लिए इंपॉर्टेंट है? कैलाश मानसरोवर यात्रा, क्योंकि कैलाश जो मैंने अभी आपको ड्रॉ किया था, कैलाश मानसरोवर जो है वो यहाँ पर है, इस जगह लोकेटेड है, तो इसलिए यहाँ पर जाते हैं पिलग्रिम्स। अभी अगर ये रास्ता जो है बहुत सेंसिटिव है, हिमालयन रीजन है और बार बार इसमें हादसे होते रहते हैं, जैसे भूस्खलन हो गया इस तरह से, तो इसलिए इधर से जो ये इधर जाकर जो सिक्किम और ये जो आता है ना, तो इधर जो पासेस हैं उधर से होकर ऐसे पूरा ये रास्ता कवर करके जाते हैं तिब्बत में, बहुत बड़ा, तो बहुत लेंदी होता है, बहुत ही कम्बरसम भी होता है, इसलिए उसको छोटा करता है ये। तो कैलाश मानसरोवर यात्रा के लिए लिपुलेख पास जो है बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, पूरा मैंने पीडीएफ में डिटेल में दिया है, पिक्चर समेत दिया है। लिपुलेख पास किंगला भी बोलते हैं या ट्राई कॉर्नर भी इसको बोलते हैं, इंडिया चाइना नेपाल के बीच में ये माउंटेन पास है। कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी ने 2005 में इसको पास कर दिया था। इसमें इशू जो है वो लास्ट माइल कनेक्टिविटी में आ रहा था, जो एक हिस्सा जिसको बचा हुआ था क्योंकि उसको अप्रूवल नहीं मिल रहा था। ठीक है, पहले इसकी पूरी यात्रा 5 दिन की होती थी और ट्रैक पे होती थी, अब ये 2 दिन की हो गई है, जो सिर्फ रोड ट्रेवल हो गया है। 80% इंडिया में ट्रेवल होगा और 20% ही चाइना में होगा अभी ये। पहले जब ये तिब्बत वाले रास्ते से जाते थे तो अधिकतर रास्ता चाइना में होता था या तिब्बत में होता था। तो ये देखो, पहले यहाँ पर ये जो नाथुला है इससे जाते थे, इधर इतना बड़ा पूरा नेपाल के लेंथ जो है कवर करनी पड़ती थी और यहाँ पर फिर कैलाश पहुँचते थे। अभी जो है ये देखिए, ये नेपाल है, ये आपका उत्तराखंड है और यहाँ से सीधा यहाँ से जा सकते हैं, ये लिपुलेख पास है और ये कैलाश मानसरोवर है। ये काला पानी का कंट्रोवर्सी हुई थी, ये काला पानी यहाँ पर है, इंडिया का हिस्सा है, और ये दरचूला है, तवा घाट है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है अरीबाडा क्या है। अरीबाडा का क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा गया है, बहुत फेमस एक इवेंट होता है। अरीबाडा क्या है? क्या ये थ्रेटेंड स्पीसीज है टर्टल की? क्या ये ट्राइबल कन्वेंशन है नॉर्थ ईस्ट का? क्या ये अफ्रीकन डिजीज है या फिर क्या है? देखो रिलेशन तो इसका टर्टल से है, लेकिन ये कोई स्पीसीज नहीं है। अरीबाडा एक इवेंट है मास नेस्टिंग का, एक साथ जो है लाखों करोड़ों की संख्या में ये ऑलिव रैडली टर्टल्स आते हैं और वो नेस्टिंग करते हैं। ऋषिकुल्या रिवर है वहाँ पर, तो वह वहाँ बीच है, उसके ऊपर ये होता है। तो डी नाइन इसका आंसर होगा।
क्योंकि ये टर्टल नहीं है, टर्टल तो ये ये खुद है, और ये जो मास नेस्टिंग करते हैं ये इवेंट अरिबाडा कहलाता है, यूनिक मास नेस्टिंग होती है ये अरिबाडा। इसमें हजारों लाखों जो फीमेल जो ये टर्टल्स होती हैं ये एक साथ आते हैं बीच पे और अंडे देते हैं। फिर क्या होता है कि कुछ टाइम बाद जब वो अंडों से वो छोटे कछुए निकलते हैं वो सारे एक साथ जो है समुद्र में जाते हैं एक साथ ही। बड़ा ही एक मैजिकल फिनोमेना ये दिखता है, ठीक है। एक डेढ़ फीट, एक लगभग एक फीट जो है गहरा गड्ढा खोद के उसमें ये अंडे देते हैं, फिर ये उससे निकल के बाहर जाते हैं ये, और सारे के सारे एक साथ जाते हैं, तो वो अरिबाडा होता है, ठीक है। और एक इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन आ सकता है, एक तो ये आईयूसीएन की कैटेगरी में वल्नरेबल है, साइट्स में अपेंडिक्स वन में है, इंडियन प्रोटेक्शन एक्ट के स्केड्यूल वन में है, ठीक है। जो मैंने अभी कैटेगरीज का बताया था ना आपको कि प्रोटेक्शन की कैटेगरीज हैं, तो स्केड्यूल वन में ये है, मतलब हाईएस्ट प्रोटेक्शन है इसको इंडियन लॉ में। और वैसे जो इंडिया में बात करें या पूरी दुनिया की बात करें तो सारे जो सी टर्टल्स हैं, समुद्र में जो कछुए मिलते हैं, उनमें सबसे छोटा होता है ये वाला और सबसे ज़्यादा भी मिलता है। कोस्ट जो ओडिशा स्टेट में पड़ता है ये, वो लार्जेस्ट मास नेस्टिंग साइट है ओलिव रिडली टर्टल्स के लिए। इसके बाद में जो सेकंड बड़ी साइट है वो मैक्सिको में है और कोस्टारिका में है। फिर देखो ये सारे ट्रॉपिकल रीजन्स हैं, तो ट्रॉपिकल रीजन मतलब कि ट्रॉपिकल एरिया में आते हैं, इक्वेटर से 30 डिग्री नॉर्थ या ईस्ट में पड़ते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि यहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा होता है। बाकी अगर ऊपर आप जाओगे 60 डिग्री पर तो वहाँ तो टेम्परेचर जो है वो ओशन का बहुत ही कम 15 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास होता है, 15 16 17 इस तरह से, और भी कम भी हो जाता है। तो वहाँ पर ये नेस्टिंग नहीं कर पाते, इनको वार्म वाटर चाहिए, तो वार्म वाटर इनको यहीं मिल पाता है। और खासकर ये बे ऑफ बंगाल वाला जो रीजन है वहाँ पर, वैसे भी वो तीन तरफ से ज़मीन से घिरा हुआ है, इसलिए वहाँ पर जो इम्पैक्ट तो पड़ता ही है। इसीलिए वहाँ पर साइक्लोन्स भी आते हैं, क्योंकि उसका इस बे ऑफ बंगाल जो बॉडी है वाटर की, उस पर टेम्परेचर बढ़ जाता है तो इवेपोरेशन बढ़ता है, इसलिए वहाँ पर साइक्लोन्स भी आते हैं। लेकिन ये इनके लिए अच्छा रहता है क्योंकि टेम्परेचर ज़्यादा चाहिए होता है इनको नेस्टिंग के लिए। नेक्स्ट है टोडा आर्टिसन। ये कहाँ मिलते हैं? टोडा, टोडा जो है एक वल्नरेबल ट्राइब है, तो मणिपुर में है, उड़ीसा में है, नीलगिरीज में है, जम्मू कश्मीर में है। तो इसका आंसर होगा नीलगिरीज। इनका भी इशू आया था कोविड के टाइम पर कि इन्होंने जो है ट्रेडिशनल स्किल्स को जो है काफ़ी यूज़ किया है और फेस मास्क इन्होंने बनाए थे काफ़ी ज़्यादा, तो न्यूज़ में आया था इनका। और ऐसे क्वेश्चन UPSC बहुत पूछता है, मतलब जो कल्चर से भी रिलेटेड हैं, ट्राइबल से भी रिलेटेड हैं, इंडिया के जो जो अबोरिजिनल्स हैं, जो हमारे ट्राइब्स हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंस रखते हैं। और वो जब इस तरह से कोई चीज़ में सोल्यूशन दे रहे हैं तो पक्का UPSC इस पर क्वेश्चन पूछेगा। तो टोडा जो है नीलगिरीज में मिलते हैं और वैसे इनके लैंग्वेज द्राविडियन है, लेकिन काफ़ी अलग है और सभी ग्रुप्स से, ठीक है। छोटे छोटे झोपड़ियों में ये रहते हैं। और टोडा एम्ब्रॉयडरी जो होती है इसको पोहोर बोलते हैं वैसे, और एक शॉल बनाते हैं जिसको पुटुकुली बोलते हैं, जिसको ये ओढ़ते हैं। और इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसको geographical indication tag, GI tag भी मिला हुआ है। रेड एंड ब्लैक कलर का ये शॉल होता है, पिक्चर आप देख सकते हो ये ऐसा, ये देखो इन्होंने पहन रखा है, ओढ़ रखा है, तो ये होता है पोहोर और पुटुकुली बोलते हैं। तो ये टोडा ट्राइब है, नीलगिरीज में मिलती है, ठीक है, केरला तमिलनाडु वाला जो रीजन है।
नेक्स्ट है स्ट्रेप्टोमाइसिन। स्ट्रेप्टोमाइसिन क्या इंपॉर्टेंट यूज इसका जो है ट्यूबरक्लोसिस के पेशेंट्स पेशेंट्स में होता था, और क्या ये multi drug resistant TB patients में इसका यूज़ होता है? तो स्ट्रेप्टोमाइसिन एक एंटीबायोटिक का बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और शुरुआती जब सालों में जब ये खोजी गई थी तो बहुत बड़ा एक मैजिक साबित हुई थी ये, खासकर टीबी पेशेंट्स के लिए। जहाँ टीबी एक अनट्रीटेबल डिजीज़ मानी जाती थी वहाँ उनके लिए एक वरदान था। तो ये बात सही है। नेक्स्ट है central insecticide board and registration committee, इसने भी क्या इसको रिकमेंड किया है प्लांट्स में यूज़ करने के लिए रिसेंटली। तो देखो एक बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि रिसेंटली इसको इसका यूज़ कम करने के लिए बोला गया है, क्योंकि एक बड़ा फिनोमेना दुनिया में नया उठ के आया है साइंटिफिक कम्युनिटी को, जिसने बहुत डरा रखा है। अभी जो कोविड वोविड चल रहा है ना, इससे भी भयंकर एक चीज़ खड़ी हो रही है जिसकी बात जो है नॉर्मली सरकारें वगैरह कर नहीं रही हैं, जबकि बहुत बड़ा इशू हो गया, वो है A M R, anti microbial resistance. आपको याद होगा 2010 में दिल्ली में एक आया था कि एक बहुत ही अनट्रीटेबल एक सुपर बैक्टीरिया मिला है जिसका इलाज ही नहीं हो रहा, वहाँ के पानी में आ रहा है, ऐसा कुछ आया था इशू। तो ये इसी मुद्दे से जुड़ा हुआ इशू था। मतलब क्या होता है कि जैसे बैक्टीरियाज हैं, बैक्टीरियल डिजीज़ होती हैं, ट्यूबरक्लोसिस है या फिर हमारे गले का इन्फेक्शन होता है, तो आपको एंटीबायोटिक दी जाती हैं। एंटीबायोटिक जो है बैक्टीरियाज को ख़त्म करने में हेल्प करती हैं। वायरल जो डिजीज़ होती हैं या फिर वायरस जो होता है उसके ऊपर कोई दवाई काम नहीं करती है, क्योंकि एंटी वायरल ड्रग्स जो हैं वो बहुत ही एक आधी हैं, रेयरली बनी हुई है। तो वायरस की कोई टैबलेट या फिर जो दवाई है वो बनती नहीं है, लेकिन बैक्टीरियाज के अगेंस्ट में काम करती हैं। लेकिन अब क्या हो रहा है कि बैक्टीरियाज इवॉल्व हो रहे हैं, बहुत जल्दी इनमें चेंजेस आ रहे हैं और ये एक तरह से मान लीजिए लड़ना सीख गए हैं। तो जो नॉर्मल एंटीबायोटिक्स जो ड्रग्स यूज़ होती हैं उनका इन पे असर नहीं हो रहा है। जैसे एजिथ्रोमाइसिन है, नॉर्मली दी जाती है, लेकिन खासकर इंडिया जैसे देशों के अंदर क्या होता है कि ओवर द काउंटर, मतलब जाते हैं और ले आते हैं एंटीबायोटिक बिना डॉक्टर की सलाह के, और मेडिकल स्टोर वाले दे देते हैं उनको और वो ले लेते हैं। लेकिन उसका एक रूल होता है कि जैसे मान लीजिए 3 दिन का कोर्स है या 5 दिन का कोर्स है, 7 दिन का कोर्स है, वो लेना पड़ेगा पूरा उतना टाइम तक, क्योंकि ठीक तो आपका एक दिन में हो जाएगा, 2 दिन में हो जाएगा, लेकिन वो पूरी तरह से खत्म नहीं होते हैं बैक्टीरिया, एक तरह से इनएक्टिव फॉर्म में पहुंच जाते हैं या फिर पूरी उनकी जो पॉपुलेशन है वो खत्म नहीं हो पाती है, तो वो दब जाते हैं एक तरह से। तो ठीक तो आपको फील हो जाएगा लेकिन वो पूरी तरह से खत्म नहीं हुए, इसलिए 3 दिन तक, दिन तक लेना पड़ता है या 5 दिन तक लेना पड़ता है, 7 दिन तक लेना पड़ता है। अगर आपने 2 दिन लेके छोड़ दिया तो क्या हो गया, वो बैक्टीरिया थोड़े से बच जाएंगे और जो बचे हुए हैं वो उससे लड़ना सीख जाएंगे, और लड़ना सीखने के कारण बाद में इस दवाई का उन पर असर ही नहीं होगा। तो वो इवॉल्व हो गए, स्ट्रांग हो गए उसके अगेंस्ट में। यही एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस है और ये अब बहुत सारे बैक्टीरियाज में देखा जाने लग गया है। तो ऐसी स्थिति फिर से आ सकती है दुनिया के अंदर कि लोग नॉर्मल जो बैक्टीरियल डिजीज है उससे मरना स्टार्ट कर दें फिर से, क्योंकि उनका इलाज नहीं हो पाएगा। और जितनी आज तक एंटीबायोटिक्स खोजी गई हैं उनकी संख्या काफ़ी कम है, सफिशिएंट नहीं है, और नई खोजी इतनी जल्दी जा नहीं रही हैं। इसलिए होगा क्या, लोग जो है अगर ये एंटीबायोटिक्स काम करना बंद कर देंगी तो नॉर्मल बीमारियों से फिर से मरने लग जाएंगे। ये बहुत बड़ा खतरा है। और इतना तक बताया गया है कि 2050 तक ऐसी स्थिति आ सकती है कि 10 मिलियन तक लोग जो हैं दुनिया में हर साल एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस के कारण मरने लग जाएं, और अभी मर भी रहे हैं। जैसे टीबी है, मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट टीबी आजकल होने लग गई है, एमडीआर टीबी जिसको बोलते हैं। वो क्या चीज़ है कि जो नॉर्मल टीबी की ड्रग्स थी जो पहले क्योर कर देती थी टीबी को, वो उसको क्योर ही नहीं कर पा रही क्योंकि टीबी का बैक्टीरिया स्ट्रांग होने लग गया है, उससे लड़ना सीख गया है नॉर्मल एंटीबायोटिक्स से। तो ऐसे केस में ऐसी स्ट्रॉन्ग एंटीबायोटिक अब दी जा रही हैं, second line third line drugs, जो कि आपके शरीर को बहुत नुकसान पहुंचाती हैं, लिवर को, किडनी को खत्म कर देती हैं। क्योंकि ज़िंदगी बचानी है और उस बैक्टीरिया को मारना है बॉडी में तो लेनी पड़ेगी, जैसे कार्बेपिमीन है, ये सब है, लेकिन वो आपके बॉडी में और खतरनाक साइड इफेक्ट डालती हैं, तो कोई रास्ता नहीं बचा, बचता है। तो इस तरह से ये इशू है। तो आंसर इसका होगा ओनली वन, दूसरा गलत है क्योंकि इसका यूज जो है वो कम करने के लिए बोला गया। क्यों? क्योंकि प्लांट्स में भी जो है स्ट्रेप्टोमाइसिन और टेट्रासाइक्लिन, इन दोनों का एक मिक्सचर होता है स्ट्रेप्टोसाइक्लिन, ये यूज होता है क्योंकि प्लांट्स को भी बैक्टीरियाज अफेक्ट करते हैं तो उनको मारने के लिए इसका यूज होता है। लेकिन हो क्या रहा है इंडिया में, किसान जो है उनके पास इतनी नॉलेज नहीं होती है और वो फसल उगाते हैं और जैसे जैसे अपनी ज़िंदगी चलाने के लिए उनको कोई साइंटिफिक एडवाइस तो मिलती नहीं इतनी आसानी से, तो वो उसका यूज़ कर लेते हैं। वाइट पाउडर की तरह होता है स्ट्रेप्टोसाइक्लिन और उसका इनडिस्क्रिमिनेट यूज़ करते हैं, बहुत ज़्यादा यूज़ कर लेते हैं। ऐसे में दिक्कत क्या होती है कि जितना मिलना चाहिए, जितना एक क्वांटिटी में होना चाहिए यूज़, वो नहीं हो पाता है और एक्सेस में यूज़ होता है, जहाँ ज़रूरत नहीं वहाँ भी यूज़ हो जाता है। इसलिए बैक्टीरिया इसके अगेंस्ट में लड़ना सीख गए हैं और ये जो एएमआर का जो इशू है ना वो बढ़ता जा रहा है दुनिया के अंदर, और ये बहुत सबसे खतरनाक बात होगी हेल्थ के सेक्टर के अंदर और साइंटिफिक कम्युनिटी के लिए और नॉर्मल जनता के लिए। इसलिए ये देखा गया और जो रीजनल कमेटी है ये सी आई बी आर सी के अंडर, इसने ये रिकमेंड किया है कि इन स्ट्रेप्टोमाइसिन और टेट्रासाइक्लिन का जो यूज़ है उस पर बैन लगना चाहिए, 2022 के एंड तक जो इसको फेज आउट कर देना चाहिए। और जिनके लिए ये यूज़ की जाती है नॉर्मली उनको तो इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट से भी हम मैनेज कर सकते हैं, ये इन्होंने कहा है। इसलिए ये इतना इंपॉर्टेंट इशू है और उसके ऊपर जरूर क्वेश्चन UPSC पूछेगा ही पूछेगा आपसे, देखना। स्ट्रेप्टोसाइक्लिन जो है वो एक मिक्सचर है स्ट्रेप्टोमाइसिन और टेट्रासाइक्लिन का। अब आपसे क्वेश्चन पूछ लेंगे सी आई बी आर सी के ऊपर। सी आई बी आर सी जो है पहले मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ ने इसका एक तरह से स्टार्ट किया था इसको, मतलब किसी और फॉर्म में, लेकिन सी आई बी आर सी फिर जो है क्योंकि ये मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर को फिर दे दिया गया था, एक कमेटी थी, और फिर सी आई बी आर सी सेटअप किया था मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर ने। फिर इंसेक्टिसाइड एक्ट आया था उससे पहले, और फिर रूल्स आए थे 71 में। ये क्या करते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट्स को एडवाइस करते हैं कि भाई किस तरह से इंसेक्टिसाइड का यूज़ होना चाहिए, किस तरह से जो है जो ये दवाएं यूज़ होती हैं उसका कितना डिस्क्रिमिनेट यूज़ होना चाहिए।
तो ये इशू है, बहुत इंपॉर्टेंट इशू है। नेक्स्ट है साल फॉरेस्ट टॉर्टोइस, ये न्यूज़ में आया था। क्या इसको इलोंगेटेड टॉर्टोइस भी कहते हैं और क्या ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीशीज है, और क्या 90% जो इसका पोटेंशियल डिस्ट्रीब्यूशन है वो करंटली प्रोटेक्टेड एरियाज के अंडर ही आता है? तो देखो ये बात गलत है, करंटली प्रोटेक्टेड एरिया जितने इंडिया में हैं उनसे बाहर इनकी पॉपुलेशन है रहती है, इसलिए इनके ऊपर ज़्यादा प्रोटेक्शन भी इनको नहीं मिल पाता है बेचारों को, और ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड भी है। तो इसका आंसर होगा ओनली वन, साल फॉरेस्ट टॉर्टोइज इसको बोलते हैं, क्योंकि अधिकतर साल ट्रीज वाले एरियाज में मिलते हैं। और वाइल्ड लाइफ इंस्टीट्यूट जो देहरादून में है उसने ये फाइंड किया है कि 90% जो है इनका डिस्ट्रीब्यूशन इन टॉर्टोइज का, कछुओं का, वो करंटली प्रोटेक्टेड एरियाज जितने भी हैं उसके आउटसाइड है, बाहर है। तो बांग्लादेश, भूटान, नेपाल में इनकी पॉपुलेशन मिलती है। और ये भी एक चीज़ फाउंड की गई है कि जहाँ पर बहुत ज़्यादा फॉरेस्ट फायर लगती है, फॉरेस्ट फायर बहुत ज़्यादा देखी जा रही, जा रही है उत्तराखंड में, नॉर्थ ईस्ट के एरियाज़ में, वहाँ पर 29% जो इनकी डिस्ट्रीब्यूशन है वो इन फॉरेस्ट फायर वाले एरियाज़ में है। तो मतलब ये जल के भी मर जाते हैं बहुत सारे। एक झूम खेती जो नॉर्थ ईस्ट में ट्राइब्स यूज़ करती हैं, जिसके अंदर वो स्लैश एंड बर्न यूज़ करते हैं कि भाई एक एरिया में रहे कुछ साल, फिर नए एरिया को ढूंढा, वहाँ पेड़ों को काटा और जला दिया उस एरिया को, और फिर उसको फ्लैट कर लिया ज़मीन को, वहाँ रहने लग गए। तो वो झूम कृषि जो है वो उसको नाम दिया जाता है स्लैश एंड बर्न, जिसका क्वेश्चन बहुत बार UPSC पूछता है और ट्राइब्स इसको यूज़ करती हैं। तो वहाँ पर भी बहुत पॉपुलेशन इनकी जल जाती है, तो हैबिटेट का लॉस भी इनको हो रहा है, और 80% तक इनकी पॉपुलेशन जो है लास्ट 90 सालों में वो ख़त्म हो चुकी है। तो ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, ठीक है। और ये इंडिया में 4 ही प्रकार के लैंड टॉर्टोइज मिलते हैं, 4 स्पीसीज, उनमें से एक है ये, ठीक है। और इंडिया में ये जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है उसके अंदर भी ये स्केड्यूल 4 में था, और वैसे ये IUCN वाली में तो क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, तो इसलिए इतना इंपॉर्टेंट इशू है ये। ये है सॉल्ट्री टॉर्टोइज। नेक्स्ट है हवाना डिक्लेरेशन, ये किससे रिलेटेड है? WHO, sustainable development, gender equality या NAM। तो इसका मेंशन आया था न्यूज़ में, और प्रधानमंत्री मोदी ने पहली बार जो है नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट को जो है वर्चुअली ज्वाइन किया था। तो ये डी इसका आंसर होगा NAM, क्योंकि इसका जो सारा मैंडेट है NAM का वो हवाना डिक्लेरेशन में दिया हुआ है। तो प्रधानमंत्री मोदी ने पहली बार जो है पार्टिसिपेट किया था इसमें, और 2016 में और 19 में जो इसके समिट हुए थे उसमें इन्होंने भाग नहीं लिया था, और ये पहले इंडिया के प्राइम मिनिस्टर थे जिन जिनमें इसकी मीटिंग्स को इन्होंने स्किप किया था। तो कोविड के रिगार्डिंग जो है इसके अंदर डिक्लेरेशन भी लिया गया था, और ये बड़ी अच्छी बात थी।
क्योंकि इंडिया के लिए इसका बड़ा इंपॉर्टेंस रहा है नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट, कि किसी भी खेमे में हम नहीं हैं, क्योंकि कोल्ड वॉर का टाइम था और सोवियत यूनियन का जब डिसइंटीग्रेशन हुआ था नाइन्टी नाइन्टी वन में, तो उससे पहले जो है दुनिया कोल्ड वॉर में थी। एक तरफ यूएसए था, एक तरफ जो है सोवियत यूनियन था, उनके बीच में कोल्ड वॉर चलती थी और दुनिया दो खेमों में बट गई थी। तो कुछ देशों ने डिसाइड किया, कहा कब डिसाइड किया, एक बांडुंग कॉन्फ्रेंस हुई थी, Asia Africa Bandung conference Indonesia में 1955 में। तब ये डिसाइड किया गया था कुछ देशों के लीडर्स के द्वारा, जिसमें नेहरू भी थे इंडिया के और घाना के नकमुरा थे, सुकर्णो इंडोनेशिया के थे। उन्होंने डिसाइड किया कि भाई हम किसी खेमे में नहीं जाएंगे, हम हम अलग रहेंगे, हमारी प्रोग्रेस हम, हम जो है बिना खेमों में रहकर करेंगे। तो ये बहुत अच्छी बात थी और जिसकी इंपॉर्टेंस आज सबको समझ में आ रही है। तो हवाना डिक्लेरेशन एक लिया गया था उन्नीस सौ उन्यासी में हवाना में, उसमें इसका पर्पज़ और मैंडेट जो है डिसाइड किया गया था कि भाई नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट का क्या इसका पर्पज़ होगा, क्योंकि इसका कोई फॉर्मल कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है, ना ही कोई परमानेंट सेक्रेटेरिएट है, ठीक है। और जो है नॉन हायरार्किकल हायरार्किकल मैनर में रोटेशनल जो इसका प्रेसिडेंसी दिया जाता है, जो अभी जो है अजरबैजान के पास था और इल्हाम अलीयेव की इनका इनिशिएटिव था ये, जो अजरबैजान के प्रेसिडेंट हैं, तो वो चेयर थे इस साल और ये हुआ था अभी समिट। नेक्स्ट है स्टेट रेवेन्यू जो स्टेट्स का होता है इंडिया में, तो उनको बताना है कि डिक्रीजिंग ऑर्डर में इन कंपोनेंट्स को अरेंज करना है। स्टेट जीएसटी का सबसे बड़ा इनका आ, आ, हिस्सा रेवेन्यू का देता है स्टेट्स को, सेल टैक्स, स्टेट एक्साइज और tax on property and capital transaction. तो सबसे बड़ा जो है एक रिपोर्ट आई थी आरबीआई की, उसमें बताया गया था कि सबसे बड़ा हिस्सा तो जीएसटी ही होता है, उसके बाद में और हैं सोर्सेस। तो इसका आंसर क्या होगा, one two and three, one two three four होगा, सबसे बड़ा हिस्सा ये है, फिर ये है, फिर ये है, फिर ये है। तो ये देखो स्टेट फाइनेंसेस की एक रिपोर्ट आई थी 2019-20 की, और ये इसमें बताया गया था कि एक जो बड़ी कंट्रोवर्सी उठती है कि भाई क्यों लिकर बेचते हैं, अल्कोहल को क्यों बेचते हैं सारे, और जबकि इससे इतना नुकसान होता है हेल्थ का, बहुत घर बर्बाद होते हैं फिर भी। तो ये पता पता लगा था कि ये जो है सेकंड या फिर थर्ड लार्जेस्ट कंट्रीब्यूटर होता है रेवेन्यू के अंदर, आबकारी विभाग जिसको हिंदी में बोलते हैं, स्टेट्स के लिए सबसे बड़ा तो जीएसटी है ही, और सेकंड या फिर थर्ड नंबर पे आता है स्टेट्स के लिए लिकर को बेचना, इसलिए इस पे बैन नहीं लगाते हैं। और बड़ा डेयरिंग स्टेप होता है अगर कोई स्टेट इस पे बैन लगाता है तो। तो ये हाईएस्ट शेयर 43.5% का जीएसटी का होता है। उसके बाद में स्टेट के अपने जो रेवेन्यू सोर्सेज होते हैं, जैसे कि सेल टैक्स है, mainly sale tax petroleum products पे लगता है, और फिर स्टेट एक्साइज है, जैसे कि एक्साइज जो है वो लिकर के ऊपर लगता है। तो सब चीज़ों को जीएसटी के अंडर नहीं लाया गया है, अभी शराब को नहीं लाया गया है, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स को नहीं लाया गया है, ठीक है, पेट्रोल डीजल को अभी तक जीएसटी में नहीं लाया गया है, जिसकी बहुत बड़ी डिमांड है, तो बहुत इसका टैक्स बढ़ता ही जा रहा है और ये बर्डन बहुत बड़ा बढ़ गया है जनता के ऊपर। तो ये चीज़ है। अब स्टेट के खुद के कौन से टैक्स सोर्सेज होते हैं रेवेन्यू के, तो ये हैं टैक्स ऑन इनकम है, tax on property capital transaction है, कमोडिटी सर्विसेज के ऊपर भी लेता है। पहले तो हर चीज़ पे ही लगते थे ये सेल टैक्स और एक्साइज टैक्स, वैट वगैरह, लेकिन अभी जो है अधिकतर जीएसटी के अंडर आ गए हैं, जिसमें स्टेट का शेयर होता है। और एक्साइज जो है वो शराब वगैरह में अभी भी लगता है, ठीक है। सेल्स टैक्स जो है वो पेट्रोलियम वगैरह में लगता है। तो ये है। इसके अलावा गवर्नमेंट्स के पास में नॉन टैक्स रेवेन्यू जो होते हैं वो यहाँ पर दिए हुए हैं, ठीक है। आप इसमें पीडीएफ में पढ़ लेना सारा। आर्टिकल 280 जो है वो फाइनेंस कमीशन को बताता है कि एस्टेब्लिश किया जाएगा प्रेसिडेंट के द्वारा हर पाँच साल के अंदर। उसमें क्या चीज़ होती है मेनली, मेनली वो ये डिसाइड होता है कि जो टैक्स रेवेन्यूज आते हैं उनका स्टेट, सेंटर और स्टेट्स के बीच में कैसे डिस्ट्रीब्यूशन होगा। तो जैसे अभी लास्ट जो फाइनेंस कमीशन आया था उसमें 42% स्टेट्स को देने की बात थी, तो वो इंप्लीमेंट हुआ है। तो ये आर्टिकल 280 में इसकी बात हुई है। नेक्स्ट है सरस कलेक्शन, जो डेली यूटिलिटी प्रोडक्ट से रिलेटेड है। क्या ये रूरल सेल्फ हेल्प ग्रुप्स जो हैं उनके द्वारा ये बनाया जाता है? नेक्स्ट, क्या ये जो गवर्नमेंट ई मार्केटिंग जो जेम पोर्टल है, क्या ये उसका इनिशिएटिव है यूनिक? और इसके साथ में क्या एनआरएलएम और मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट है? तो देखो ये बात सही है, दोनों ही बात करेक्ट है, सी बोथ इसका आंसर होगा। सेल्फ हेल्प ग्रुप्स के लिए बहुत बड़ी हेल्प है। और क्योंकि देखा देखिए आपको पता ही है, आप गवर्नमेंट सेक्टर में जाएंगे तो आपको पता लगेगा कि हर चीज़ जो ऑफिसेज में खरीदी जाती है वो अधिकतर जेम पोर्टल से आती है, जेम पोर्टल पर खरीदी जाती है। ये गवर्नमेंट का पोर्टल होता है, ई मार्केट प्लेस होता है। जैसे आप फ्लिपकार्ट पर ऑर्डर करते हो ना, वैसे ये जेम पोर्टल होता है सरकारी के लिए। तो इसके ऊपर जो है सेल्फ हेल्प ग्रुप्स द्वारा बनाए गए प्रोडक्ट जो है वो बिकेंगे। तो ये सरस कलेक्शन होगा, ये यूनिक इनिशिएटिव है जेम का, और दीनदयाल अंत्योदय योजना एनआरएलएम का है और मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के अंडर आता है। तो ये इनका इनिशिएटिव है और सरस कलेक्शन ही होगा। तो इसमें डेली यूटिलिटी प्रोडक्ट जो हैं, जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स बनाते हैं, रूरल जो होते हैं, उनका सामान इस पर बिकेगा। तो उसके रिगार्डिंग ये डैशबोर्ड है, ठीक है। इसमें नेशनल, स्टेट और डिस्ट्रिक्ट और ब्लॉक चार लेवल के ऊपर डैशबोर्ड्स दिए गए हैं, ठीक है। Next government e market place के ऊपर ये इंफॉर्मेशन है, 2016 में स्टार्ट हुआ था और directorate of general supplies and disposal ministry of commerce के अंडर ये आता है, उसके अंडर ये एडमिनिस्टर होता है, उसके अंडर ये फंक्शन करता है जेम पोर्टल, ठीक है। नेक्स्ट है, इसमें बताना आपको करेक्ट कौन सा है। सात इंडियन स्टेट जो है उनमें 50% एमएसएमई है, क्या ये बात करेक्ट है? और 99.5% एमएसएमई जो है वो माइक्रो कैटेगरी में आते हैं। तीन कैटेगरी है एमएसएमई की, तो माइक्रो कैटेगरी में क्या आते हैं। नेक्स्ट है 51% जो एमएसएमई है वो क्या रूरल इंडिया में है और 49% जो है वो अर्बन इंडिया में है। तो देखो एक बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट आई थी, उसके अकॉर्डिंग ये सारी बातें सही हैं, डी ऑल इसका आंसर होगा। इसमें यह बताया कि डेफिनेशन चेंज की है सरकार ने, यूनियन, यूनियन कैबिनेट ने 2018 में इसको डिसाइड किया कि जो जीएसटी का इंप्लीमेंटेशन होगा अब उसके लिए क्राइटेरिया चेंज करना पड़ेगा। तो एनुअल टर्नओवर जो है ना वो क्राइटेरिया होगा इनको डिसाइड करने के लिए कि भाई कौन सा माइक्रो में आएगा, कौन सा स्मॉल में आएगा और कौन सा मीडियम कैटेगरी में आएगा एमएसएमई। तो अप टू 25 लाख का जो मैन्युफैक्चरिंग में इन्वेस्टमेंट है और सर्विसेज में अप टू 10 लाख का है वो माइक्रो में आएगा। 25 लाख से 5 करोड़ वाले मैन्युफैक्चरिंग वाले स्मॉल में आएंगे और 5 से 10 वाले मीडियम में आएंगे। ठीक है, तो ये प्रपोजल है। ये जो है करंट है सारा, मतलब जो अभी तक यूज हो रहा है, लेकिन जो प्रपोज किया गया है जीएसटी के अकॉर्डिंग, टर्नओवर के अकॉर्डिंग, वो ये वाला है कि अप टू 5 करोड़ जिनका टर्नओवर है वो माइक्रो में आएंगे, अप टू 5 से 75 करोड़ वाले जो हैं वो स्मॉल में आएंगे, और 75 से 250 करोड़ का जिनका टर्नओवर है, ये प्रॉफिट नहीं है टर्नओवर है, वो मीडियम कैटेगरी में आएंगे। तो ये डेफिनेशन चेंज हुई है। और इसमें यह भी बताया गया है एक रिपोर्ट में, स्टैटिस्टिकल डेटा जो है कि लगभग जो है 6.5 करोड़ के आसपास एमएसएमई है, 51% जो है वो रूरल इंडिया में है, 49% अर्बन इंडिया में है, मतलब लगभग समान डिस्ट्रीब्यूशन है, लेकिन रूरल वालों के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंस उसकी बढ़ जाती है और बहुत बड़ा एम्प्लॉयमेंट ये देते हैं देश के अंदर। 99.5% जो है वो माइक्रो कैटेगरी में है, इसलिए ये छोटे वाले जो, जो कैटेगरी के होते हैं, बहुत छोटे जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स से स्टार्ट हो जाते हैं, वो ज़्यादा फायदा करते हैं, बहुत लोगों को रोजगार देते हैं और घर चलाते हैं, इसलिए इनका इंपॉर्टेंस बहुत ही ज़्यादा बड़ा है। इसलिए जो क्वेश्चन है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट हो गया UPSC के लिए। और सिर्फ 7 स्टेट है इंडिया में, बड़े स्टेट, जहां पर फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट से भी ऊपर एमएसएमई है। उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल, इनमें 14-14% है, तमिलनाडु, महाराष्ट्र 8-8% है, कर्नाटका, बिहार और आंध्र प्रदेश, इनमें इतना परसेंटेज है। ठीक है, तो ये आज आपका लेसन था और I I have tried my best कि एकदम UPSC का लेवल हम कवर कर पाएँ इन क्वेश्चंस के अंदर। तो मुझे फीडबैक देना ये क्वेश्चन आपको कैसे लगे। Thanks a lot, keep watching, it was.